हेलो दोस्तों, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। बहुत ही यमी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आए हैं। आप इसे सुबह मॉर्निंग में नाश्ते में बना सकते हैं, शाम के टाइम भी बना सकते हैं, बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। अगर आप कहीं दूर सफ़र करते हैं तो वहाँ भी ले जा सकते हैं। बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी है और सिंपल तरीके से बने हैं। कोई तेल वगैरह की इसमें ज़रूरत नहीं है, फ्राई नहीं करनी है, घंटों पकाना नहीं है। और तेल वाला जो चीज़ें नहीं खाते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा है कि बिना तेल का बना है। आप इसे पेट भर के भी खा सकते हैं, बिना सोचे समझे आप इसे चाय के साथ खा सकते हैं। अगर आपके पास सॉस चटनी है उसके साथ खाइए, वरना ये चाय के साथ बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी लगती है। तो देखिए, देखने में जितनी यमी है, खाने में उससे ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए इस टेस्टी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम ले लिए एक कप सूजी। सूजी मोटी या पतली का कोई चक्कर नहीं है, आपके पास जो सूजी हो वही ले लीजिए। एक कप सूजी ले ली, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर उसी कप से हमने ताज़ी दही ली हूँ, जो घर की ताज़ी दही बनी थी, खट्टी बिल्कुल नहीं है। एक कप दही डाल देंगे और इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे। अगर आपकी दही थोड़ी सी खट्टी है तो दही कम करके थोड़ी सी पानी डाल दीजिए, वरना अगर हो सके तो आप ताज़ी दही लीजिए। ताज़ी दही से जो भी रेसिपी बनती है बहुत ही अच्छी बनती है। कुछ चीज़ें होती हैं जो खट्टी दही से बनती हैं, कुछ होती हैं जो मीठी दही से बनती हैं, तो ये चीज़ें खट्टी दही से नहीं बनेगी। तो देखिए, हमने अच्छी तरह से इसे फेंट ली हैं। इसे रेस्ट वगैरह नहीं कराएंगे, साथ के साथ ही बनाएंगे। अब यहाँ पर हम डाल दिए नमक। नमक आप जितना खाते हैं उस हिसाब से डाल लीजिए। और इसे एक चम्मच का चौथाई हिस्सा हमने यहाँ पर बेकिंग सोडा डाल दी है। आप इनो वगैरह जो भी आपके पास हो वो डाल सकते हैं। नमक और बेकिंग सोडा डालने के बाद इन्हें अच्छी तरह से मिला लेंगे, एक ही डायरेक्शन में मिलाएंगे, कुछ सेकंड मिलाएंगे। वैसे तो सूजी को लोग रखते हैं आधा एक घंटे के लिए, बहुत से लोग तो ओवरनाइट भी रखते हैं, लेकिन हम इसे रेस्ट नहीं कराएंगे, साथ के साथ ही बनाएंगे। साथ के साथ ही बनाने कई बार टाइम नहीं होता है, साथ के साथ बनाना होता है तो भी अच्छी बनेगी। तो देखिए, हमने सारे मिला लिए हैं। आप इसे किसी भी चीज़ में, मोल्ड में, थाली में, किसी भी चीज़ में इसे बना सकते हैं, लेकिन आज हम बनाएंगे गिलास में। तो हमने गिलास ले ली है, उसको अच्छी तरह से तेल लगा देंगे पूरे गिलास में। आप जो भी गिलास छोटी बड़ी ले सकते हैं, कटोरियों में बना सकते हैं, थालियों में बना सकते हैं, जो आपके पास हो उसमें बनाइए, लेकिन आज हम गिलास में बनाएंगे। तो हमने तीन गिलास ले लिए, उनमें सारे में तेल लगा लिए हैं और इसमें डाल देंगे, पूरे भरना नहीं है।
थोड़ा सा खाली रखेंगे। तो हम यहाँ पर तीन गिलास लिए थे, पर हमारी दो ही गिलास में काम ख़त्म हो गई। तो तीसरी गिलास को हम हटा देते हैं और इनको अच्छी तरह से डाल दिए हैं। देखिए आधा से एक एक हिस्सा खाली रखना होता, लेकिन एक से ज़्यादा हिस्सा खाली है। अब इनको हाथों से अच्छी तरह से डैप डैप कर देंगे ताकि सारे अच्छी तरह से बैठ जाए। अब यहाँ पर आप किसी कढ़ाई में, किसी पतीले में या कुकर में जिसमें चाहें उसमें आप इसे स्टीम कर सकते हैं। तो देखिए अच्छी तरह से डैप डैप कर दिए। अब यहाँ पर एक पतीली ले ली है। आपके पास जो भी पतीला हो, कढ़ाई हो, कुकर हो, किसी भी बर्तन में आप बना सकते हैं। आप हमने एक कुकर ले ली है। कुकर में हम दोनों गिलास डाल देंगे और इसमें एक गिलास पानी डालेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए अच्छी तरह से पका लेंगे। तो देखिए अब पकते हुए 12 मिनट हो गए हैं और अच्छी तरह से पक चुकी है। ये ऊपर से थोड़े से फट गए हैं, इसका मतलब ये अच्छी तरह से पक चुकी है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे बाहर निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो हम इसे बाहर निकाल लेते आधे घंटे हो गए हैं, बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडी हो गई है। अपने आप इसे ठंडा होने दें, बहुत जल्दी करेंगे तो ये टूट जाएगी। जब अपने आप ठंडी हो जाएगी तभी ये अच्छी तरह से निकलेगी। तो देखिए आप आधे घंटे हो गए थे, हमने ठंडी होने के लिए रख दी थी, अब अच्छी तरह से ठंडी हो गई है। अब गिलास की जो किनारे में चाकू डाल के ना अच्छी तरह से पहले एक बार घुमा देंगे, उसके बाद इजी निकल जाएगी। तो देखिए कहीं से टूटी नहीं है, फटी नहीं है, चिपकी नहीं है, आराम से बिल्कुल निकल गई है। दूसरा भी ऐसे हम निकाल लेंगे। आप इसे छोटी छोटी गिलास में भी बना सकते हैं। हमारी गिलास जो बड़ी थी तो हमने एक कप सूजी ली थी, इसीलिए हमें दो ही गिलास की ज़रूरत पड़ी। तीसरा हम तेल तो लगाए थे पर नहीं डाले उसमें। देखिए कितनी जालीदार बनी है, कितनी सॉफ्ट बनी है, कितनी नरम बनी है। और हम रेस्ट बिल्कुल नहीं करवाए थे, साथ के साथ ही बनाए थे। वैसे ज़्यादातर तो लोग आधे एक घंटे के लिए रखते हैं सूजी को फूलने के लिए, लेकिन हम सूजी को फूलने के लिए नहीं रखे, साथ के साथ बनाए। देखिए कितनी यमी है। अब यहाँ पर आप अपनी पसंद की शेप कट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से खा सकते हैं। इसको ऐसे खाइए, सांभर के साथ खा सकते हैं, चटनी के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ खा सकते हैं। लेकिन हम इसे थोड़ी सी अलग तरीके से बनाते हैं। तो चलिए यहाँ पर हमने आधा चम्मच तेल डाले, थोड़ी सी राई, कड़ी पत्ते डाल दी हूँ। इसमें एक पिंच हल्दी और एक पिंच लाल मिर्च डालेंगे और उनको अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन हम नमक नहीं डाले हैं। और इसमें हमने दो तीन चम्मच पानी डाल दिए हैं ताकि जो मसाले हैं वो जले ना, क्योंकि तेल बहुत कम यूज़ किया, आधा चम्मच ही डाले थे। और उस सिर्फ राई भूनने के लिए तेल डाली थी। और इनको अच्छी तरह से जो पानी हमने दो तीन चम्मच डाले थे उनको अच्छी तरह से पका लेंगे। और देखिए पानी भी अच्छे से जल चुकी है। अब इसमें जो मसाले थे उसको अच्छी तरह से भून चुकी है। अब इसमें जो हम बनाए थे रोल को डाल के चारों ओर से घुमा देंगे ताकि अच्छी तरह से मसालों में कोट हो जाए।
तो चारों तरफ़ से कोट हो चुकी है। देखिए, आप इसको पीस कट कट करके इसमें फ्राई कर सकते हैं, थोड़ी सी तेल में डाल के ऐसे सेक सकते हैं या आप ऐसे, लेकिन ऐसे करना इजी था, इसीलिए हमने इनको पहले ही सारे रोल को घुमा दिए हैं। आप ऐसे पसंद करते तो ऐसे कर लीजिए, सिंपल खा लीजिए, ऐसे भून लीजिए। तो ऐसे देखने में थोड़ी सी यमी हो गई है। तो बस अब यहाँ पर बाहर निकालेंगे और इनको अपनी मनपसंद की शेप दे सकते हैं, कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक बर्तन में निकाल लिए और इसे पतले पतले पीस कट कर लेंगे। देखिए गर हल्की हल्की सी गर्म ये ठंडी हो गई थी थोड़ी सी, जब हम इसे भूने हैं तो थोड़ा सा गर्म हो गया है, लेकिन अब बिल्कुल ठंडी है, हाथ लगा सकते हैं। तो इनको अपनी पतली मोटी जितना चाहे वैसे कट कर सकते हैं। तो देखिए बहुत पतले भी नहीं और बहुत मोटे भी नहीं, ऐसे कट कर लेंगे पीस भी। देखिए कितनी यमी लग रही है, कितनी टेस्टी लग रही है। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बना के खाइए, इंजॉय करिए। और जिसको भूख नहीं होगी वो भी खा लेगा ज़रूर। तो घर में कोई आता है तो आप इसे बना के फटाफट से खिला सकते हैं। बहुत ही टेस्टी चटपटी यमी है, बिना तेल घी के बनी है। फ्राई करने की भी ज़रूरत नहीं है। बहुत से लोग ऑयली चीज़ें नहीं खाते हैं तो आप उनको इस तरह से बना के दे सकते हैं, तो वो भी खा के खुश हो गए। शाम के टाइम चाय के साथ भी कुछ न कुछ खाने के चाहिए तो भी खा सकते हैं। देखिए हमने एक जो रोल था उसे सिंपल रखे हैं, आप इसे अपने हिसाब से भून सकते हैं। और एक हमने थोड़ी सी मसाले वाली बना दी हूँ। तो जैसे आपको इजी लगता है वैसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए कितना यमी लग रहा है और ख़ास चाय के साथ तो बहुत ही यमी लगती है। मैंने इसका कोई नाम नहीं दिया है, बस इसे सिंपल ही तरीके से बनाए हैं। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है और आप कहाँ से देख रहे हैं। और इसे आप भी एक बार ज़रूर अपने घर में ट्राई करिएगा, सब खा के खुश होंगे, सबको पसंद आएगी, बहुत ही सॉफ्ट है।